हेलो एवरीवन, हम बात करेंगे CTET 2015 CDP के 30 क्वेश्चन की, जो कि आपके आने वाले एग्ज़ाम 31-जनवरी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो देख लेते हैं किस तरीके से क्वेश्चन आए हुए हैं। हम सीडीपी की बात करेंगे यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 दिया गया है, शिक्षार्थियों के ज्ञान अर्जन में सहायता करने के क्रम में अध्यापकों को किस पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। यहाँ पे क्वेश्चन का मतलब ये दिया गया है कि शिक्षार्थियों के ज्ञान अर्जन में, मतलब बच्चे किस तरीके से सीख रहे हैं, उसकी सहायता करने के क्रम में अध्यापक को किस तरीके से ध्यान दे केंद्रित करना चाहिए। तो पहला ऑप्शन दिया है कि विद्यार्थियों के द्वारा प्राप्त किए गए अंकों ग्रेडों पर। ऐसा बिल्कुल नहीं है, बच्चों को हमेशा ऐसा नहीं कि बस ये हमारा टीचर का माइंड ये सेट नहीं होना चाहिए कि बच्चा बस मार्क्स लाए। हमें और अदर, अदर ऑप्शन देख लेते हैं। शिक्षार्थी को सक्रिय सहभागिता के लिए शामिल करना, मीन्स जो भी एक्टिविटी हो रही है क्लास में उसमें बच्चों को शामिल किया जाए। और तीसरा ऑप्शन है विद्यार्थी के द्वारा अधिगम की अवधारणाओं में कुशलता प्राप्त करना। ऐसा तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए कि बस अधिगम की जितनी भी अवधारणा मतलब कुशल हो गया तो आगे कुछ सीखेगा नहीं या आगे ट्राई नहीं करेगा, तो ये सारी चीज़ें। फिर अगला है सुनिश्चित करना कि विद्यार्थी सब कुछ याद करते हैं। तो याद करने के लिए तो बिल्कुल आपको एनसीएफ में मना किया गया है कि याद तो करना है, बच्चों को इस तरीके से कोई शिक्षा नहीं देनी है जिसमें बस याद करने की प्राथमिकता दी जाए लर्निंग प्रोसेस का। तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन सबसे बेहतर है कि शिक्षार्थी को सक्रिय सहभागिता के लिए शामिल करना, तो आपका सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा ये, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 की बात करेंगे यहाँ पे, अध्यापक के दृष्टिकोण से प्रतिभाशीलता किसका संयोजन है। तो यहाँ पे प्रतिभाशीलता की अगर हम बात करेंगे तो प्रतिभाशील उच्च प्रेरणा, उच्च वचनबद्धता, उच्च वचनबद्धता, उच्च क्षमता। तो देखिए अगर मैं ऑप्शन की बात करूँ यहाँ से तो पहला निम्न में तो कोई दिया नहीं है, तो उच्च क्षमता इस तो सब में दिया है। ये उच्च, उच्च क्षमता, क्षमता तो ऐसी होनी नहीं चाहिए क्योंकि बच्चा कोई हम डिफाइन नहीं कर सकते कि उच्च क्षमता है कि नहीं, तो योग्यता हम बोल सकते हैं, ये उच्च योग्यता हो सकती है और योग्यता के साथ हमें सृजनात्मकता लेना पड़ेगा और उसके बाद उच्च वचनबद्धता, बच्चा मतलब जो चीज़ें करना चाहे अपने वचनों के प्रति और मतलब उसके, उसका पालन करे। तो इसका फोर्थ ऑप्शन ज़्यादा बेटर लग रहा है, ये फोर्थ हो जाएगा। ये आपका पेपर जो है फरवरी 2015 का है।
इसी जनरली अगर आप प्रीवियस ईयर के को पेपर भी प्रॉपर बना लेते हैं, लेकिन आपको थोड़ा सा बेसिक सारी चीज़ें पढ़ के फिर बनाना है पेपर। प्रीवियस इलेवन से लेके नाइनटीन ट्वेंटी तक जितने भी पेपर आए हैं अगर आप बना लेते तो नॉर्मली आप प्रॉपर स्कोर कर सकते हो अच्छा खासा, क्योंकि इसका पैटर्न सब पेपरों में सेम ही आता है, बहुत ज़्यादा चेंजेस होते नहीं हैं। थर्ड क्वेश्चन की बात करेंगे, N C F two thousand five के अनुसार गलतियाँ इस कारण से महत्वपूर्ण होती हैं, यह अध्यापकों को बच्चों को डांटने के लिए एक तरीका उपलब्ध कराती हैं, बिल्कुल गलत। यह बच्चे के विचार की अंतर्दृष्टि उपलब्ध कराती है तथा समाधानों को पहचानने में सहायता करती है, ये बेटर ऑप्शन है। कक्षा में कुछ बच्चों को हटाने के लिए आधार उपलब्ध कराती है, बच्चों को तो हटाना नहीं है, आपने समावेशी शिक्षा पढ़ा होगा, बच्चा कैसा भी है उसे उन्हीं सब बच्चों को एक साथ पढ़ाना है, तो ये भी गलत हो गया। यह विद्यार्थियों में उत्तीर्ण और अनुत्तीर्ण समूहों का, ये भी बिल्कुल गलत है, तो आपका सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। फोर्थ क्वेश्चन की बात करेंगे यहाँ पे, एक बच्चे की कॉपी में लिखने में विपरीत छवियाँ, दर्पण छवि मतलब उल्टा दर्पण का जिस तरीके से इमेज बनती है उस तरीके की प्रॉब्लम आ रही है, आज ऐसी गलतियाँ मिलती, इस प्रकार का बच्चा लक्षण प्रदर्शित कर रहा है, तो ये होता है अधिगम में असशक्त। ये थोड़ा सा हमें ध्यान रखना पड़ेगा, अधिगम में अशक्तता इसे बोलते हैं, अधिगम में अशक्तता मतलब इस टाइप की अगर जो प्रॉब्लम आती है बच्चों में तो इसे बोलते हैं अधिगम में अशक्तता। फिफ्थ क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा बच्चों के संज्ञानात्मक विकास के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? अध्यापकों संज्ञात्मक संज्ञात संवेगात्मक विकास है, सॉरी यहाँ पे संवेगात्मक विकास है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है अध्यापकों की कोई भी सहभागिता नहीं क्योंकि यह माता पिता का कार्य है। कक्षा, तो अभी ऑप्शन ये करेक्ट नहीं कर रहे हैं, अभी हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं इस चीज़ पे, बस अभी ऑप्शन ले रहे हैं। कक्षा कक्ष का नियंत्रित परिवेश, कक्षा कक्ष का अधिकारवादी परिवेश, कक्षा कक्ष का प्रजातांत्रिक परिवेश। तो आप क्वेश्चन को जितना बेटर तरीके से पढ़ोगे आप उसी तरीके से आप आंसर दोगे। निम्नलिखित में से कौन सा बच्चों के संवेगात्मक, संवेग आप देखोगे बच्चों को जो अंदर से फीलिंग आती है, जैसे क्रोध हुआ, फिर खुशनुमा हुआ, इस तरीके से जो संवेग होती है उसकी बात हो रही है यहाँ पे। संवेगात्मक विकास किस तरीके से सर्वाधिक बेहतर है। तो अगर देखिए बच्चे को अगर ये बोला जाए कि अध्यापकों की कोई भी सहभागिता नहीं क्योंकि यह माता पिता का कार्य है, तो मुझे लगता है कि इसमें बेटर ऑप्शन नहीं है ये, क्योंकि अध्यापकों को कोई भी सहभागिता नहीं है क्योंकि यह माता पिता का कार्य है। संवेगात्मक विकास करना ऐसा ज़रूरी तो नहीं है, तो ये ऑप्शन तो नहीं हम ले सकते। कक्षा कक्ष का नियंत्रित परिवेश, अगर बच्चों को बांध के रख रहे हो कि आपको बस इतना ही काम करना है या ऐसे करना है वैसे करना है, तो ये भी ऑप्शन बिल्कुल गलत हो जाएगा। अपने पॉलिसी में जो आपका मतलब बच्चों को CTET का जब भी आप पेपर दे रहे हो तो बच्चों को बेटर से बेटर प्रेफरेंस रखना, बच्चों को हमेशा फ्रीडम देना चाहिए, मतलब कि वो स्वतंत्र रूप से जितना सीख सके। थर्ड ऑप्शन है, ये भी गलत हो जाएगा। कक्षा कक्ष का अधिकारवादी परिवेश, अब कक्षा कक्ष में मतलब बच्चों के ऊपर एकदम दबाव करके आधिकारिक परिवेश का मतलब है कि उनके ऊपर किसी खुद से करने की कोई भी पावर नहीं है, तो भी ये भी गलत हो जाएगा आपका। तो ऐसा भी संवेगात्मक विकास के लिए बिल्कुल ही गलत तरीका है। इसका जो फोर्थ ऑप्शन है, कक्षा कक्ष का प्रजातांत्रिक परिवेश, ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि यहाँ पे प्रजातांत्रिक मतलब परिवेश, मतलब आपको फ्रीडम है, आप जिस तरीके से रहना चाहो उस तरीके से रह सकते हो, अपना डिसीजन ले सकते हो, पूछ सकते हो या कुछ भी कर सकते हो। तो इसका कुछ करने का मतलब बच्चे शरारत ना करें, मतलब एक प्रॉपर तरीके से रहें। फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा इसका करेक्ट, फिफ्थ का। सिक्स्थ क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे, बच्चों के अधिगम को सुगम बनाने के लिए अध्यापकों को एक अच्छे कक्षाई परिवेश का सृजन करने की आवश्यकता होती है। इस प्रकार के अधिगम परिवेश का सृजन करने के लिए नीचे दिए कथनों में से कौन सा सही नहीं है। ऐसे में निगेटिव बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, निगेटिव अगर मिस हो गया तो आप गलत ऑप्शन टिक कर दोगे। तो बोला अध्यापकों के अनुसार कार्य करना, बच्चों को स्वीकार करना, अध्यापक का सकारात्मक रुख, बच्चों के प्रयो प्रयासों की स्वीकृति। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ जो है इसमें बोला जा रहा है, फिर से एक बार क्वेश्चन थोड़ा लेंदी है, अच्छे से पढ़ते हैं। बच्चों के अधिगम को सुगम बनाने के लिए, मतलब बच्चों का जो सीख रहे हैं अधिगम है बच्चों का सीखना, वो सुगम बनाने के लिए अध्यापकों को एक अच्छे अच्छे कक्षाई परिवेश का सृजन करने, मतलब कक्षा में अच्छे से <coughs> परिवेश का सृजन हो, इस प्रकार के अधिगम परिवेश का सृजन करने के लिए हमें अध्यापकों के अनुसार कार्य करना चाहिए। इसका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। लड़कों एवं लड़कियों के विषय में कुछ कथन नीचे दिए गए हैं, आपके अनुसार इनमें से कौन सा सही है। तो यहाँ पे ये दिया गया है कि लड़कों को घर के कामों में सहायता करनी चाहिए। दूसरा ऑप्शन है यहाँ पे, मतलब ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, सभी लड़कों को विज्ञान तथा लड़कियों को गृह विज्ञान पढ़ा पढ़ाया जाना चाहिए। ये तो लैंगिक वाला बात होगी कि फिक्स कर दिया है कि लड़क लड़के लड़कों को क्या है विज्ञान पढ़े और लड़कियाँ क्या पढ़ें गृह विज्ञान पढ़ें, तो ये तो बिल्कुल गलत है। लड़कियों को घर के कामों में सहायता, ऐसा भी कोई बात नहीं थोपना है कि लड़कियाँ ही घर का काम करेंगी, लड़कों को घर के बाहर के कामों में सहायता करनी, चलो ये तो ठीक है, लेकिन लड़कों को घर के कामों में सहायता करनी चाहिए। यहाँ पे बस बाहर के काम हो रहा है और इस वाले ऑप्शन में ना घर का कोई भी काम काम हो, वो चाहे लड़का हो चाहे लड़की, कोई भी कर सकता है। तो यहाँ पे लड़कों को घर के कामों में सहायता करनी चाहिए, तो ये फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, इसका फर्स्ट ऑप्शन।
क्वेश्चन नंबर एट की बात करेंगे यहाँ पे। एक प्रभावशाली अध्यापिका होने के लिए यह महत्वपूर्ण है कि अगर एक प्रभावशाली अध्यापिका बनना है तो इसके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। समूह गतिविधि के बजाय व्यक्तिगत अधिगम पर ध्यान देना, मतलब किसी इन मतलब समूह में ध्यान न देके व्यक्तिगत अधिगम अलग अलग बच्चों पे, विद्यार्थियों के द्वारा प्रश्न पूछने के कारण उत्पन्न व्यवधान के अनदेखी करना, अनदेखी तो बिल्कुल नहीं कर सकते, तो ये तो बिल्कुल गलत हो गया। प्रत्येक बच्चे के संपर्क में रहना, ये बेटर ऑप्शन है। पुस्तक के उत्तरों को लिखाने पर बल देना, ये बिल्कुल गलत है। हमारे पास बचा ऑप्शन दो, इसमें ये दोनों लगभग एक जैसे ही हैं। तो ये बोला है कि समूह गतिविधि के बजाय व्यक्तिगत अधिगम पर ध्यान देना, व्यक्ति इससे ज़्यादा बेटर ये है। अगर आप प्रत्येक बच्चे के संपर्क में रहेंगे ना, अगर अध्यापिका जो भी है क्लास की, अगर वो प्रत्येक बच्चे के संपर्क में है तो बच्चों को ज़्यादा बेटर तरीके से प्रभावशाली बन सकती है वो। नाइन नंबर की बात करेंगे यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा उपयुक्त रचनात्मक आकलन का कार्य नहीं है? तो यहाँ पे बोला गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा उपयुक्त रचनात्मक आकलन का कार्य नहीं है। फिर यहाँ पे निगेटिव आया, तो परियोजना तो ठीक है, ये उपयुक्त रचनात्मक आकलन है, ठीक है, अवलोकन भी ठीक है, खुले अंत वाले प्रश्न इसका भी ठीक है, लेकिन विद्यार्थियों की योग्यता का कम निर्धारण करना, आप ये डिफाइन नहीं करते कि बच्चा कितना योग्य है, तो इसका थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। तो ये उपयुक्त रचनात्मक आकलन का कार्य नहीं होता है। आप सोचिए दस बच्चे हैं, आप ये थोड़ी डिफाइन कर सकते हैं कि कौन सा बच्चा मतलब ज़्यादा योग्य है। बच्चे की योग्यता तो एक तरीके से मतलब बढ़ती घटती रहती है, कोई बच्चा अच्छे से मेहनत कर रहा है, कभी कभी वीक हो जा रहा है, तो इस तरीके से वो चेंजेस आते रहते हैं। तो इसका थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। टेन नंबर में बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर टेन, विकृत लिखावट से संबंधित लिखने की योग्यता में कमी किसका एक लक्षण है? क्वेश्चन नंबर इसे बोलते हैं लिखावट से जो संबंधित प्रॉब्लम आती है, तो आपने पढ़ा होगा पढ़ने से संबंधित जो अक्षमता होती है वो क्या बोला जाता है, डिसलेक्सिया। और लिखने की संबंधित जो प्रॉब्लम आती है उसे डिसग्राफिया बोलते हैं। फोर्थ ऑप्शन सी हो जाएगा। पियाजे के सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति व्यक्ति के संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित नहीं करता है? बोला जा रहा है कि पियाजे के सिद्धांत जो दिया था पियाजे ने, उन्होंने निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति के व्यक्ति के संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित नहीं कर, ऐसे कौन सा ऑप्शन है जो व्यक्ति के संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित नहीं करेगा? क्वेश्चन नंबर इलेवन, तो इसका फर्स्ट ऑप्शन है सामाजिक अनुभव। इन्होंने सामाजिक अनुभव पर ज़्यादा जोर नहीं दिया था, इन्होंने ये कहा था कि सामाजिक अनुभव मतलब ऐसी चीज़ है जो संज्ञानात्मक विकास को, व्यक्ति के संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित नहीं करता है।
लेकिन सामाजिक अनुभव के लिए वाइगोत्स्की ने तो इस पर सबसे ज़्यादा, और इस पर सीटेट में क्वेश्चन जरूर आता है वाइगोत्स्की का, उन्होंने इस पर ज़्यादा महत्वपूर्ण बताया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करेंगे, इसमें से कौन सा त्रितंत्री सिद्धांत में व्यवहारिक बुद्धि का अभिप्राय नहीं है? केवल अपने विषय में व्यवहारिक रूप से विचार करना, इस प्रकार के पर्यावरण का चयन करना जिसमें आप सफल हो सकते हैं, पर्यावरण के साथ अनुकूलन करना, पर्यावरण का पुनर्निर्माण करना। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, तो इसका अब यहाँ पे देखिए निगेटिव ऑप्शन पूछा है, त्रितंत्री सिद्धांत में व्यवहारिक बुद्धि का अभिप्राय नहीं है, तो केवल अपने विषय में व्यवहारिक रूप से विचार करना, ये आपका त्रितंत्री सिद्धांत के व्यवहारिक बुद्धि का अभिप्राय नहीं है, तो इसका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। न निगेटिव का साइन है यहाँ पे, नहीं बोला गया है। अब एक चीज़ और याद रखना, निगेटिव वाले क्वेश्चन नहीं वाले ऑप्शन लगभग फाइव टू सिक्स क्वेश्चन रहेंगे। अगर पूरा मिला लिया जाए तो मुझे लग रहा है कि दस क्वेश्चन तक ऐसे रहेंगे जो निगेटिव वाले हो जाएंगे, पाँच या पाँच से दस के बीच में सात क्वेश्चन, तो जिसमें नहीं रहेगा उसको ध्यान से पढ़ना है आपको, नहीं तो आप पॉजिटिव वाला आंसर दे दोगे, इस बात का भी ध्यान रखना है। कोई भी नाराज़ हो सकता है, यह आसान है, परंतु एक सही व्यक्ति के ऊपर सही मात्रा में सही समय पर सही उद्देश्य के लिए तथा सही तरीके से नाराज़ होना आसान नहीं है। यह संबंधित किससे है? ये होता है आपका संवेगात्मक विकास से। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, एक्चुअली होता क्या है इसमें, कोई भी नाराज़ हो सकता है, यह आसान नहीं होता, परंतु एक सही व्यक्ति के ऊपर आपका और सही मात्रा में सही समय पर सही उद्देश्य के लिए, तो इसमें क्या आ रहा है, संवेगात्मक से रिलेटेड कार्य सभी चीज़ें आ रही हैं। सही तरीके से नाराज़ होना, ये होता है संवेगात्मक विकास है। फोर्टीन क्वेश्चन बात करेंगे यहाँ पे, अधिगम में आकलन के लिए आवश्यक होता है जांच परीक्षण के लिए, प्रेरणा के लिए। जांच परीक्षण के लिए तो है लेकिन बहुत ज़्यादा इस मायने नहीं रखता। प्रेरणा के लिए, पृथक्करण और श्रेणीकरण के उद्देश्य को प्रोत्साहन, अलग अलग बच्चों को डिफाइन, ऐसा तो बिल्कुल नहीं होता है। तो मुझे लगता है यहाँ पे ग्रेड और अंकों के लिए भी नहीं है। सेकेंड ऑप्शन सबसे बेटर है यहाँ पे फोर्टीन का सेकेंड, प्रेरणा के लिए बच्चों को जैसे ये पता चले कि हम किस तरह मतलब क्या क्या सीखे हैं। अधिगम में आकलन जो किया जाता है, जैसे बच्चों को मार्क्स बताया जाता है तो उससे मोटिवेशन मिलता है या प्रेरणा मिलती है। फिफ्टीन क्वेश्चन की बात करेंगे, प्रचलित योजनाओं में नई जानकारी जोड़ने को किस नाम से जाना जाता है? साम्यधारण, आत्मसातकरण, संगठन, समायोजन। फिफ्टीन का जो ऑप्शन है ये हो जाएगा आत्मसातकरण। इसे मतलब प्रचलित योजना में नई जानकारी जोड़, ये चीज़ें हमें ध्यान रखनी पड़ेंगी। नई जानकारी को जोड़ने को क्या बोलते हैं? प्रचलित योजनाओं में नई जानकारी जोड़ने को आत्मसातकरण बोला जाता है।
फिर इसके बाद सिक्सटीन नंबर, हम सभी अपनी बुद्धि, प्रेरणा, अभिरुचि आदि के संदर्भ में भिन्न होते हैं। यह सिद्धांत संबंधित है बुद्धि के सिद्धांतों से, वंशानुक्रम से, पर्यावरण से, व्यक्तिगत भिन्नता से। हम सभी बुद्धि, प्रेरणा, अभिरुचि आदि के संदर्भ में भिन्न होते हैं। मतलब किसी की बुद्धि अलग है, प्रेरणा अलग है, अभिरुचि अलग है, तो ये होता है व्यक्तिगत भिन्नता। यह सिद्धांत व्यक्तिगत भिन्नता में पढ़ते हैं कि हर हर किसी की अलग अलग बुद्धि, अलग प्रेरणा, अभिरुचि अलग अलग होती है। तो ये आपका सिक्सटीन का फोर्थ ऑप्शन सी हो जाएगा। सेवनटीन देखेंगे, ये बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। वंचित समूहों के विद्यार्थियों को सामान्य विद्यार्थियों के साथ साथ पढ़ाना चाहिए, इसका अभिप्राय। समावेशी शिक्षा में ये बोला गया है, इंक्लूसिव एजुकेशन में ये बोला गया है आपको कि जब भी कोई भी बच्चा स्कूल में आता है, चाहे वो उसे कम सुनाई देता हो या उसे दिखाई कम देता हो या कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी डिसेबिलिटी है, तो आप बच्चों को ऐसा नहीं कि आप स्पेशल कोई क्लास करेंगे, स्पेशल स्कूल में भेजेंगे। हमेशा क्या करेंगे, सामान्य विद्यार्थियों के साथ ही पढ़ाना है। ये आपको मतलब जो हमारा एन सी एफ बनाया या जो भी रूल बनाए गए हैं, वो समावेशी शिक्षा ये बोलता है कि हमें उन सब बच्चों को साथ में ही पढ़ाना है। तो ये आपका फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। एटीन नंबर है, आउट ऑफ द बॉक्स चिंतन किससे संबंधित है? Out of the box eighteen number जो क्वेश्चन है इसका होता है ये अपसारी चिंतन आप पढ़ोगे, ये सेकेंड ऑप्शन सही हो जाएगा, अपसारी चिंतन, ठीक है। Out of the box fix इसमें नहीं रहता। नाइनटीन नंबर की बात करेंगे, शिक्षण में अध्यापकों के द्वारा विद्यार्थियों का आकलन इन इस अंतर्दृष्टि को विकसित करने के लिए किया जा सकता है। शिक्षण में अध्यापकों के द्वारा विद्यार्थियों का आकलन, मतलब जो टीचर पढ़ा रहा है उस कंडीशन में अध्यापकों के द्वारा विद्यार्थियों में आकलन अंतर्दृष्टि को विकसित करने के लिए किया जा सकता है। पहला है उन अभ्यर्थियों को प्रोन्नत करना जो विद्यालय स्तर के अनुकूल नहीं है, ऐसा तो बिल्कुल नहीं हो सकता। विद्यार्थियों की आवश्यकता के अनुसार शिक्षण उपागम में परिवर्तन करना, कक्षा में प्रतिभाशाली तथा कमजोर विद्यार्थियों का समूह बनाना एंड उन विद्यार्थियों की पहचान करना जिसे उच्चतर कक्षा में प्रोन्नत करना है। तो मुझे लग रहा है कि यहाँ पे सेकेंड ऑप्शन सबसे बेटर है कि शिक्षार्थियों की आवश्यकता के अनुसार हमें शिक्षण उपागम में परिवर्तन करना चाहिए, ये सबसे बेटर ऑप्शन है। ट्वेंटी देखेंगे, अधिगम अनुभव को इस प्रकार से आयोजित किया जाना चाहिए जिससे अधिगम को सार्थक बनाया जा सके। नीचे दिए गए अधिगम अनुभवों में से कौन सा बच्चों के लिए सार्थक अधिगम को सुगम नहीं बनाना। फिर देखिए यहाँ पे निगेटिव आया तो हमें निगेटिव ऑप्शन ढूंढना है। विषय वस्तु पर प्रश्न बनाना, प्रकरण पर परिचर्चा वाद विवाद, ये भी ठीक है। प्रकरण का प्रस्तुतिकरण, विषय वस्तु को केवल याद कराने में। तो देखो एक्चुअली क्या होता है कि अधिगम अनुभव को इस प्रकार से आयोजित किया जाना, अधिगम अनुभव को जिससे अधिगम को सार्थक बनाया जा सके, मतलब बच्चों को सिखाया जा सके। तो विषय वस्तु जो पढ़ा रहे हैं उस पर प्रश्न बनाएंगे, बिल्कुल ठीक है। प्रकरण और परिचर्चा वाद विवाद, ये भी ठीक है। प्रकरण पर प्रस्तुतिकरण करेंगे, ये भी ठीक है। लेकिन किसी बच्चे को ये राय नहीं देंगे केवल रट कर याद कर ले बस वो, ऐसा ऐसा बिल्कुल नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पे नहीं बोला गया। तो यह आपका फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। ट्वेंटी वन बात करेंगे यहाँ पे, बच्चों को शाब्दिक या गैर शाब्दिक दंड देने का परिणाम होता है बच्चे की छवि की सुरक्षा करना, उनके अंकों में सुधार करना, उनके स्वयं के प्रति अवधारणा को नष्ट करना, उन्हें कार्य उन्हें कार्य करने के लिए प्रेरित करना। बच्चों को शाब्दिक या गैर शाब्दिक जो भी, जैसे कोई बच्चा गलत शब्द बोल देता है या कुछ ऐसा काम कर देता है जो गैर शाब्दिक शब्द में आएगा, तो उसके लिए दंड देना, इसमें से कह रहा है कि उसका परिणाम क्या होता है। बच्चे की छवि की सुरक्षा करना, ये तो बिल्कुल नहीं है क्योंकि बच्चे को दंड देना तो उसकी सभी छवि की सुरक्षा तो हो नहीं रही है। उनके अंकों में सुधार करना, ये भी नहीं होगा। उन्हें स्वयं के प्रति अवधारणा को नष्ट करना, मतलब बच्चा जैसा भी कुछ सोचता है ना, उसकी अवधारणा को आप नष्ट कर दे रहे हैं। तो ये से थर्ड ऑप्शन सबसे ज़्यादा सही है। और फोर्थ में दिया गया था उन्हें कार्य करने के लिए, इससे वो कार्य के लिए प्रेरित तो होंगे नहीं, आप पीट रहे हो बच्चे को मार रहे हो तो, तो इसमें उसकी जो स्वयं की अवधारणा है, मतलब वो जो कुछ सोचने की कोशिश कर रहा है उसको आप नष्ट कर देंगे। थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। अध्यापिका ने एक कमेटी के प्रधान को सभापति के स्थान पर सभाध्यक्ष लिखा। यह संकेत करता है कि अध्यापिका भाषा पर अच्छा अधिकार रखती है, एक लिंग मुक्त भाषा का प्रयोग कर रही है, लिंग पूर्वाग्रह से ग्रस्त है, एक अधिक उपयुक्त परिभाषिक शब्द का पालन करती है। अध्यापिका ने कमेटी के प्रधान को सभापति के स्थान पर सभा अध्यक्ष लिखा। सभापति के स्थान पर क्या लिखा? सभा अध्यक्ष। सभापति एक्चुअली ऐसा है ना कि सभापति में आपका मेल वर्ड आ जाता है, मतलब कि पुरुष ही आ जाएंगे, और सभा अध्यक्ष में ना इसमें महिला और पुरुष दोनों आ सकते हैं। तो उसने क्या किया है कि यहाँ पे जो एक लिंग मुक्त भाषा का प्रयोग कर रही है, यहाँ पे ऐसा नहीं कि सभापति लिख दे तो कोई सभापति पुरुष ही होगा। यहाँ पे अगर सभाध्यक्ष लिखती तो सभाध्यक्ष में लिंग मुक्त, मतलब इसमें स्त्री पुरुष दोनों आ सकते हैं, तो कोई लिंग का इन्होंने जैसे स्त्री या पुरुष के बारे में नहीं बोला, तो सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा।
ट्वेंटी थ्री की बात करेंगे, इससे ए CTET में तो सतत व्यापक मूल्यांकन से एक क्वेश्चन जरूर आता है। शिक्षा सतत और व्यापक व्यापक मूल्यांकन किस लिए आवश्यक है? शिक्षा बोर्ड की जवाबदेही कम करने के लिए, बिल्कुल गलत। जल्दी जल्दी की जाने वाली गलतियों की तुलना में कम अंतराल पर की जाने वाली गलतियों, ये भी उतना बेटर नहीं है। यह समझने के लिए कि अधिगम का किस प्रकार अवलोकन किया जाता है, दर्ज किया जाता है, वह सुधार किया जा सकता है। ये सबसे बेटर ऑप्शन है कि सुधार करने के लिए, मतलब मूल्य सतत व्यापक व्यापक मूल्यांकन के थ्रू बच्चे किस तरीके से आ, क्या कर रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं, उसमें सुधार क्या क्या ज़रूरत है, उसको अवलोकित अवलोकन किस तरीके से किया जा सकता है, तो ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। तो थर्ड ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। फोर्थ ट्वेंटी फोर क्वेश्चन बात करेंगे, लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत में कौन सा स्तर नैतिकता की अनुपस्थिति, ये होता स्तर फर्स्ट होता है, इसमें उन्होंने नैतिकता की अनुपस्थिति को सही अर्थ में सूचित करता है। ट्वेंटी फाइव बात करेंगे यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा बच्चों के समाज समाजीकरण के प्रगतिशील मॉडल के संदर्भ में सही नहीं है? फिर देखो निगेटिव आ गया, CDP में ही लगभग तीन से चार क्वेश्चन निगेटिव के आ गए, तो ऐसे कई सब्जेक्टों में निगेटिव के होते हैं, तो इस बात का ध्यान रखना। बच्चे के विद्यालय में बताई गई बातों को स्वीकार कर, करते हैं, चाहे उनकी सामाजिक पृष्ठभूमि कुछ भी हो। कक्षा में प्रजातंत्र के लिए स्थान होना चाहिए, ये तो सही है। कह रहा है कि नहीं है, समाजीकरण प्रगतिशील मॉडल के संदर्भ में सही नहीं है। तो यहाँ पे प्रजातंत्र अगर मिल रहा है क्लास में तो ये तो बेटर है। समाजीकरण सामाजिक समाजीकरण सामाजिक नियमों का अधिग्रहण अधिग्रहण है, ये भी ठीक है। समूह कार्य में सक्रिय भागीदारिता और सामाजिक कौशलों को सीखना, ये भी ठीक है। लेकिन यहाँ पे बच्चों के विद्यालय में बताई गई बातों को स्वीकार करते हैं, मतलब बच्चा कोई भी बात स्कूल में बताया जाए तो उसे स्वीकार ही कर ले, उसकी सामाजिक पृष्ठभूमि कुछ भी हो, तो ये आपका क्या होगा, समाजीकरण के प्रगतिशील मॉडल के संदर्भ में सही नहीं है। तो फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। ट्वेंटी सिक्स की बात करेंगे, अध्यापिका ने ध्यान दिया कि पुष्पा अपने आप किसी एक समस्या का समाधान नहीं कर सकती, फिर भी वह एक वयस्क या साथी के मार्गदर्शक की उपस्थिति में ऐसा करती है। यह मार्गदर्शन को कहते हैं। ये थर्ड ऑप्शन सही हो जाता है, इसमें सहारा देना, किसी की हेल्प ले रही है। ट्वेंटी सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा प्रारंभिक बाल्यावस्था अवधि के दौरान उन भूमिकाओं एवं व्यवहारों के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं जो एक समूह में स्वीकार है? अध्यापक एवं साथी, साथी और माता पिता, माता पिता भाई बहन, भाई बहन और अध्यापक। फिर से क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं। प्रारंभिक बाल्यावस्था अवधि के दौरान उन भूमिकाओं एवं व्यवहार के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। बच्चे को स्टार्टिंग में प्रारंभिक बाल्यावस्था में कौन उनकी भूमिकाओं और व्यवहारों के बारे में जानकारी प्रदान करता है, इसके बारे में पूछा जा रहा है। ट्वेंटी सेवन नंबर। तो देखिए प्रारंभिक बाल्यावस्था में क्या होता है, माता पिता जो होते हैं उसको ज़्यादा टच में रहते हैं और उन्हीं के मतलब भूमिका और व्यवहार के बारे में बताते हैं, और भाई बहन उसके। तो ये आपका थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा।
फिर इसके बाद बात हो रही निम्नलिखित में से कौन सा आयु समूह परिवर्तित बाल्यावस्था श्रेणी के अंतर्गत आता है? निम्नलिखित में कौन सा आयु समूह परिवर्तित बाल्या, आयु समूह परिवर्ती बाल्यावस्था श्रेणी के अंतर्गत? ट्वेंटी एट नंबर इसका थर्ड ऑप्शन हो जाएगा, सिक्स से इलेवन। मतलब ये जो क्वेश्चन है, इन क्वेश्चनों में थोड़ा हमें याद रखना पड़ेगा कि परिवर्ती बाल्यावस्था श्रेणी किस वर्ष, कितने से कितने वर्ष के अंतर्गत आता है, छः से ग्यारह वर्ष। अब हम बात करेंगे ट्वेंटी नाइन। आर्जव तर्क देता है कि भाषा विकास व्यक्ति की नैसर्गिक प्रवृत्ति में प्रभावित होता है, जबकि सोनाली महसूस करती है कि यह परिवेश से प्रभावित होता है। आर्जव और सोनाली के बीच यह चर्चा किस विषय में है? स्थिरता तथा अस्थिरता पर बहस, सतत तथा असतत अधिगम, प्रकृति तथा पालन पोषण वाद विवाद, चुनौतीपूर्ण तथा संवेदनशील भावना। आर्जव तर्क यह दे रहा है ट्वेंटी नाइन कि भाषा विकास व्यक्ति की नैसर्गिक प्रकृति में प्रभावित होता है, जबकि सोनाली महसूस करती है कि परिवेश से प्रभावित होता है। यह आर्जव और सोनाली के बीच यह जो चर्चा विषय है, ये प्रकृति और पालन पोषण का वाद विवाद बोला जाएगा। थर्टी नंबर लास्ट क्वेश्चन है सीडीपी का यहाँ पे। थर्टी क्वेश्चन नंबर है यहाँ पे। विद्यार्थी को स्वच्छता के लिए प्रेरित करने हेतु उन्हें स्वच्छता समिति का सदस्य बनाना प्रतिबिंब करता है। प्रेरणा का व्यवहारिक उपागम, प्रेरणा का मानवतावादी उपागम, प्रेरणा का संज्ञात्मक उपागम, प्रेरणा का सामाजिक और सांस्कृतिक संकल्पनाएं। यहाँ पे मुझे लग रहा है सबसे बेस्ट ऑप्शन सामाजिक और सांस्कृतिक संकल्पनाएं है, फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। ये थे थर्टी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब हमारा चैनल कर लें, जैसे आपको इस टाइप की जितनी भी वीडियो हो आपको मिलती रहे। और जल्द ही आपको CTET के जितने भी प्रीवियस ईयर के पेपर हैं आपको <clears throat> एक जगह फिक्स प्लेलिस्ट में मिल जाएगा और उसका लिंक भी आपको दे दिया जाएगा। तो आप चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो।